अस्सलाम वालेकुम viewers, hope you are doing well. So आज मैं आप लोगों के साथ ट्राउज़र का एक और न्यू डिज़ाइन शेयर करूंगी। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हम ट्राउज़र की लेंथ 3.5 इंच कम रखेंगे। सबसे पहले ये मैंने ट्राउज़र के साथ का ये फैब्रिक लिया है। इस फैब्रिक की विड्थ मैंने इस तरह से रखी है 5 इंच और इस फैब्रिक की लेंथ मैंने ली है 20 इंच। इस फैब्रिक के नीचे मैंने बुकरम को पेस्ट कर लिया है। अब इस साइड पर हम एक एक इंच के गैप पर इस तरह से लाइंस ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पर हम पिनटेक्स डालेंगे। ऐसे लाइंस ड्रॉ करने के बाद अब ये देखें ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके हम यहाँ पर लाइंस बना लेंगे। इस तरह से मैंने फोल्डिंग लाइंस बना ली हैं। इनको बनाने के बाद अब यहाँ पर हम पिनटेक्स डाल लेंगे बारीक वाले। सेम इसी तरह से हम दूसरा पिनटेक्स डालेंगे। इस पूरे फैब्रिक पर हमने ऐसे ही पिनटेक्स डाल लेने हैं। यहाँ पर ये देखें मैंने सारे फैब्रिक पर पिनटेक्स डाल लिए हैं। अब पिनटेक्स डालने के बाद ये मैंने फैब्रिक लिया है 2.5 इंच चौड़ा। इस फैब्रिक को हम यहाँ पर रखेंगे और यहाँ पर स्टिच कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा पट्टी होगी हमारी उसको कट कर देंगे। बुकरम वाली साइड से हम इसको स्टिच करेंगे। यहाँ से स्टिच करने के बाद अब इस फैब्रिक को ऐसे खोलेंगे और यहाँ से स्टिच करेंगे, टॉप स्टिच लगाएंगे यहाँ पर। अब इसके बाद इस फैब्रिक को हम रॉन्ग साइड पर ये देखें ऐसे फोल्ड करके रॉन्ग साइड से यहाँ से हैंड स्टिच कर लेंगे। यहाँ पर मैंने इसको हैंड स्टिच कर लिया है। अब इसके बाद ये मैंने एक और फैब्रिक लिया है। इस फैब्रिक की विड्थ मैंने ली है 4.5 इंच और इसकी लेंथ मैंने काफ़ी सारी ली है, ये देखें। अब इस फैब्रिक को इस तरह से डबल करके यहाँ से हम स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। एक साइड से मैंने यहाँ से भी ये देखें स्टिच किया है। स्टिच करने के बाद इसको हम पेन की हेल्प से सीधा कर लेंगे। इस तरह से हमने इसको सीधा कर लेना है। इसको सीधा करने के बाद अब इसको हम प्रेस करेंगे। यहाँ से हम कट कर देंगे जो मैंने सिलाई लगाई थी वो वाली। इसको हम इस तरह से प्रेस करेंगे। ये जो सेंटर वाली सिलाई है ये हमारी इस तरह से सेंटर में आई है, देखें ऐसे। अब इसके बाद सेंटर से हम स्टिच करना इस पट्टी को स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर हम पिनटेक्स डालेंगे ऐसे। एक पिनटेक्स का मुंह हम उस तरफ करेंगे और जो इसका बराबर वाला पिनटेक्स डालेंगे उसका मुंह हम नीचे की साइड पर ऐसे करेंगे। सेम इसी तरह से हम दोबारा से एक पिनटेक्स डालेंगे, उसका मुंह हम ऊपर की तरफ करेंगे। अब जो इसके बराबर डालेंगे उसका मुंह हम नीचे की तरफ करेंगे इस तरह से।
इस पूरी पट्टी पर हमने इसी तरह से पिनटेक्स डालकर इस पट्टी को रेडी कर लेना है। ये देखें इस तरह से पिनटेक्स डालकर मैंने इस पूरी पट्टी को रेडी कर लिया है। इसको रेडी करने के बाद हम अपना ट्राउज़र लेंगे और पांचे के ऊपर ये पिनटेक्स वाला फैब्रिक रखेंगे इस तरह से, और यहाँ से हम स्टिच कर लेंगे। यहाँ से स्टिच करने के बाद इसको हम इस तरह से खोलेंगे और यहाँ पर टॉप स्टिच लगा देंगे। टॉप स्टिच लगाने के बाद अब ये वाली पट्टी लेंगे, इस पट्टी को हम यहाँ पर रखेंगे और ये जो मैंने नीचे सिलाई लगाई थी ये वाली, इस सिलाई के ऊपर हम ऊपर वाली सिलाई और नीचे वाली सिलाई बिल्कुल एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और यहाँ से स्टिच कर लेंगे। ये देखें इस तरह से मैंने ऊपर वाली पट्टी का सेंटर नीचे वाली सिलाई के ऊपर रखकर ऐसे स्टिच कर लिया है। ये देखें। अब इसके बाद नीडल में मैंने धागा डाला है और इसके बाद हम ये देखें दोनों कॉर्नर्स को इस तरह से जो पिनटेक्स मैंने डाले हैं उनके दोनों कॉर्नर्स को हम इस तरह से स्टिच कर लेंगे। इन दोनों को स्टिच करने के बाद अब हम ये दूसरे वाले स्टिच करेंगे, ये वाले। अब नीचे की साइड पर आकर हम रॉन्ग साइड से हम इसको पक्का कर लेंगे। एक को स्टिच करने के बाद सेम इसी तरह से हम दूसरे को स्टिच करेंगे। ये देखें, पहले हम इन दोनों कॉर्नर्स को इस तरह से दोनों कॉर्नर्स को स्टिच करेंगे और अब इसके बाद हम इन दोनों को कर लेंगे। सेम इसी तरह से हम इन सबको स्टिच करके नीचे से हम पक्का करते जाएंगे। और यहाँ पर मैंने सबको स्टिच करके फ्लावर्स बना लिए हैं। अब इनको रेडी करने के बाद इनके ऊपर हम पर्ल्स को हैंड स्टिच कर देंगे। तो ये लास्ट में मेरे ट्राउज़र का डिज़ाइन बिल्कुल रेडी हो चुका है। देखें कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मैंने अपने इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप लोग फॉलो कर सकते हैं। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Take care.